कि नमस्कार दोस्तों का मेरे youtube चैनल में डॉक्टर ओफिशल में दोस्तों आयुअ का प्रोसेश चल रहा है जग़े जग़े और यहां पर हम बात करेंगे थ्री बिग अपडेट्स की जो की आईउश मिनिस्टर ने जारी किया है ठीक है बात करेंगे इंके बारे में और एक गुड नीज भी आप सभी के लिए तो वीडियो पूरा एंट देखिए साथ ही दोस्तों वीडियो पर से लाइक कीजिए शेयर तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ तो सबसे पहले हम बात करें दोस्तों पहले बिग अपडेट की जो की गवर्मेंट ऑफ इंडिया आईउश मिनिस्टर के दौरा रिलीज किया गया और काफी सारे स्टुएंट से लिए गुड नीज भी नीज भी इसके रिगार्डिंग है यह और यहां पर जो है इन्हों लिखा है कि हमें काफी सारे स्टुएंट की रिक्वेस्ट आई थी रिलेक्सियोशन के लिए ताकि वह रिडियूस कर सके हैं रिक्वाइड पर्शंटाइल फोर नीट इन नीट हना नीट 2020 में जो रिक्वाइड पर करना जरूरी होता था अपने अपने के टेग्री के अको इतने क्वाइड माक्स आने चाहिए तभी आप लेजीबल के लिए तो इनके पास काफी सारे क्वेस्ट आई थी रिलेक्सियोशन के लिए कि हमें पर्शंटाइल में कर दो तकि हम यह लिजीबल हो चके हैं तो ऐसे म सब इसके स्टुडेंट को ठीकर न तो यहां पर अप जो है अप जो है नहीं परसन। जो है जो जा है नहीं परसन՞ट के लिए नहीं परसनी बता ही है उस्चोर आपर फोती एत परसंटार जो है रिक्वाइड है यहां पर पहले जो है जो है जो है जो क्वालिफाइंग कट ओफ थी उसके अकोडिंग कांसलिंग करा सकते थे लेकिन अब जो है इन्होंने परसेंटाल में रिडिूस कर दिया जिनके जिन भी स्टुडेंट्स के अब जनरल के टिकर में 48 परसेंटाल है वह भी एलिजिबल है सकते हैं अब यह कर सकते हैं यह के वफिशी कर दोस्तों जो होते हैं जनरल के अब बीदिए ठीपरसेंटाल रिक्वाइड है और यह बिग्रिलेउट्स वे लिए दिया गया है आपने चेक कर लिजिए अगर आप थर्टिये परसेंटाईल या इसससे अब आब है तो आप ज जो एलिजिबल हैं कांशलिंग के लिए आप कांशलिंग में पार्ट ले सकते हैं तो जो है आप सभी के लिए गुद न्यूज़ हैं जिन भी स्ट्येंट के कम माक्स आ रहे थे ठीक है ना तो नीट कॉलिफाइब काफी सरे कमेंट्स भी आ रहे थे मैं पर सकता हूं कि यह सब इस्टेट ऑफरीटीज की जो कमस्लिंग हो रही इसमें मानने की जाएगी और साथी डबले टेपल सी कमस्लिंग अब तो ऐसे आपको कोई कंफूजन ना रहे सबी के लिए जो है अब यह जो है ओडर दे दिया गया आईप्टेट्री ने यह के वल इसी सच्छ ठीकरी आपको रिलेक्षेंश ने दे गया है ठीक है यहाँ पर जो है अब यहां पर यहां पर दे रखा कि इन्होंने जो पहले नोटीज निकाल आथा एक तारिख औ एक जन्री को जो ऐलिग्ए पीका उसनों कुछ changes किया है क्या changes है यह आपको बताया तो आप पड़ सकते हैं यहां पर कि those candidates who have chosen upgradation in round 2 and from round from their round 1 allotted seat and not upgraded in round 2 such candidates are also eligible for third round और मोपर राउं ठीक है तो यहां पर यह बताया गया है कि दोस्तों जिन students ने round 1 में seat होगे थी लेकिन round 2 में upgradation के लिए चूज किया था ठीक है लेकिन round 2 में जो उनको कोई upgrade नहीं हुआ यानि seat नहीं मिली तो ऐसे में दोस्तों वो candidates eligible हैं third round में या मोपर राउंड में participate करने के ठीक है तो यह update है दोस्तों काफी सारे students के लिए भी बिग अपडेट बिग गुद नियूज हो सकती है ठीक है तो यह था डबले टपल सी कांशलिंग का next update यहां पर हमाँ पर थर्ड अपडेट या थर्ड नोटीस जो है डबले टपल सी eligibility यानि जिन सीट के लिए उनी सीट को फिल अप करें चोईस फिलिंग में जिन सीट के लिए आप इनलिजिबल है उन सीट के लिए ठीक है तो यह आप धियान रखें और carefully चोईस फिलिंग करें ठीक है मैं आपको बार-बार कहता रहता हूं क्योंकि इन्होंने क्या रहा है अगर आप एलिजिबल हैं तो यह सेट बरहे हैं क्योंकि हो सकता है दोस्तों आपके करण्ट जो है आपने तो सीट बर दी आपको अलोट होगी लेकिन जो जो एलिजिबल केंडिट था उचको वह सीट नहीं पाई बहले वह यह वह एलिजिबल था फिर भी ठीक है तो ऐसा आपका नुक्सान हुआ ठीक है साथ ही उसका भी नुक्सान हो गया ठीक है तो ऐसा ना करें जो सीट के लिए आप एलिजिबल हैं वही सीट भरें फिल अप करें चोईस फिलिंग में और जो है ताकि आपको नुक्सान नहीं आगे जाके कैंसिलेशन हो सकती है आपकी सीट की ठीक है ना तो इसका ध्यान रखें और चोईस फिलिंग केरफुली करें तो दोस्तों यह थिरी अपडेट्स आपको मैंने देदी इस वीडियो में फिलाल वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए चेहन